Morning children, I welcome you all in बेटा इंग्लिश क्लास। हम कर रहे थे चैप्टर नंबर फाइव, हमने स्टार्ट कर दिया था love across the salt desert, नमक के रेगिस्तान का उस पार का प्रेम, रिटन बाय केकी एंड दारूवाला, ठीक है, जिसमें कि हमने पढ़ा कि यहाँ पर कच्छ में जो है तीन साल तक लगातार सूखा पड़ा हुआ था, ठीक है, धरती जो में से आग बरस रही थी, ठीक है, और बारिश की एक बूंद भी नहीं थी, और जो है बादल उमड़ते भी तो इस जगह को अनदेखा करके गुजर जाते, ठीक है। अब यहाँ पर जो है, लेकिन एक दिन ऐसा हुआ कि बादल गरजे और बारिश हुई, वो दिन सबको याद है, और वो दिन वो था जब फातिमा के कदम पहली बार जो है इस गाँव में पड़े, ठीक है। अब फातिमा कौन थी? वो एक मसाले बेचने वाले की बेटी थी, ठीक है, जिसकी हँसी में जो है उसके जो है मसालों की उसकी सुंदरता को भी जो है मसालों से कंपेयर करा गया है, ठीक है। उसमें से जो है दाल, लौंग और दालचीनी की खुशबू आती थी, उसकी जो है पायल की खनक थी उसकी हँसी की आवाज़ में, ठीक है, इस तरीके से बताया गया है। फिर उसके बाद में बताया कि वह, अभी तक नाम नहीं बताया, वह काला डूंगर पर रह रुकता है, ठीक है। और फिर उसके बाद में वहाँ अल्लाह रखा कैमल को जो है बावल के पत्ते खाने के लिए छोड़ देता है, और वहाँ पंचमई पीर पर जो कि पहाड़ी के ऊपर होते हैं, ठीक है, वहाँ एक खाने की भरी हुई थाली लेकर जाता है और ताली बजाता है। जैसे ताली बजाता है तो सारे सियार जल्दी जल्दी आकर खाना को निगल देते हैं और खा जाते हैं। ये शुभ था क्योंकि अगर वहाँ सियार नहीं आते तो यह अशुभ माना जाता। अब एक मान्यता थी कि वहाँ पर कि पुराने समय में जो है पंचमई पीर जो है यहाँ चल कर आए थे और सियार को अपने साथ लेकर आए थे लोगों की सेवा करने के लिए, और फिर जंगल में उनकी एकांत में रहने की आदत थी, इसीलिए वो जंगल में चले गए थे, और तभी से जो है ये सियारों को खाने की खिला खाना खिलाने की परंपरा जारी है। अब बेटा पेज नंबर थर्टी टू का सेकंड पैराग्राफ यहाँ से, Najab Najab bowed before the flame and set out. Najab ने जो है दीपक की लौ जलाई, उसके आगे अपना सर झुकाया और वहां से चल पड़ा। He left behind the camel camel thorn scrubs and the area once famous for its savannas of stunted grass. अब उसने क्या करा कि कैमल थॉर्न श्रब्स मतलब कांटेदार झाड़ियों को, ठीक है, और पेड़ों को, और जो छोटी छोटी घास थी जो कि किसी टाइम पर सवाना के यहाँ पर, पर सवाना रीजन था, ठीक है, सवाना रीजन के लिए जो फेमस था, उन सारी चीज़ों को उसने पीछे छोड़ दिया। But now sere and brown as desert, लेकिन अब ये सारी चीज़ें जो है बिल्कुल रेगिस्तान की जैसे, डेजर्ट की जैसे सूख चुकी थी और बिल्कुल ब्राउन कलर की, भूरे रंग की हो चुकी थी। तो, तो नजब ने इन, अब नजब कौन है? वही जो कि जिसने जो कि फातिमा को लेकर आया था, ठीक है। और जो है नजब जो है इन सारी चीज़ों को, कांटेदार झाड़ियों को पीछे छोड़ के चला चल आगे निकल पड़ता है। He had left behind all human habitation. अब उसने क्या करा, जितने भी ह्यूमन हैबिटेशन मतलब कि जितने भी ह्यूमंस की आबादी वाले जितने भी जगह थे उन सबको पीछे छोड़ दिया। Kuran being the last village, Kuran जो है वो सबसे जो है आखिरी गांव था, ठीक है, वहाँ का।
For the next three days he would not be seeing any bhungas, those one roomed and mud houses circular at the base. अब अगले तीन दिनों तक वो कोई भी भूँगा भूँगा जो होती है बेटा एक झोपड़ी होती है जो कि नीचे से गोल होती है, ठीक है, और जिसका ऊपर तिकुना सा जो है टॉप होता है, छत होती है, जिसे कि अपने कई बार जो है झूपा जिसे बोलते हैं, ठीक है, तो वो सारी चीज़ों को वो देखने वाला नहीं था। But tapering into conical thatch roof at the top, जिसकी जो है ऊपर लकड़ी की एकदम कॉनिकल जो है छत छप्पर होती थी, ठीक है, उसको नहीं देख सकेगा। Now only the sand scapes stretch out before him mile upon mile. अब उसके मीलों दूर तक केवल सामने रेत के टीले ही टीले पड़े हुए थे। Water splashed in the छगल छगल छागलों में जो है पानी जो है छलका पड़ा था। With the name of Pir on his lips Najab Hussain set forth. अपने होठों पर पीर बाबा का नाम लेकर और नजब जो है उसने अपनी जर्नी जो यात्रा जो है वो शुरू कर दी। अब अगले तीन दिनों तक उसे ऐसी कोई चीज़ें यहाँ की जो जो चीज़ें थी वो नहीं मिलने वाली थी। अब जो है पंचमई पीर का नाम लेके अपने होठों पर नजब ने अपनी जर्नी स्टार्ट करी। Najab diffidence was notorious among his friends. अब नजब जो है बहुत ही डिफिडेंस का मतलब शर्मीला, नजब बहुत ही शर्मीला था और ये उसका शर्मीलापन उसके दोस्तों में काफ़ी नॉक्टोरियस का मतलब होता है बदनाम, ठीक है। अब नजब का ये शर्मीलापन उसके दोस्तों में काफ़ी बदनाम था। He was known to have blushed at the mere mention of a girl. किसी लड़की के नाम से ही वो शर्मा जाता था, मतलब उसका जो शर्मीलापन है वो उसका काफ़ी फेमस था उसके दोस्तों में, वो किसी लड़की के नाम से ही शर्मा जाता था। A strangely inverted lad with dreamy eyes, ठीक है। अब ये इसको बताया, उसको वो मतलब कि उसके एक तरीके से उसका कैरेक्टर स्केच बताया कि वो काफ़ी शर्मीला था, स्ट्रेंजली एक बल्कि विचित्र जैसा, आ, जिसकी सब आँखों आँखें जो थी वो ड्रीमी आईज थी, सपने जैसी, स्वप्न जिसे बोलते हैं वो थी। इंट्रोवर्ट, इंट्रोवर्ट का मतलब अंतर्मुखी, जो अपनी फीलिंग्स को अंदर ही रखता है, ऐसा लड़का था। No one had ever associated him with any act of bravado. कभी भी उसके सामने कोई भी कोई बहादुरी का काम उसने नहीं करा था, कोई भी कोई ब्रेव का मतलब कोई भी बहादुरी का काम उससे जुड़ा हुआ नहीं था। His father Aftab would say, All that my ancestors and I have acquired during a hundred years, this lad will squander away, not because he is spendthrift, but because he will be too shy to charge money for what he sells. अब नजब के जो फादर थे उनका नाम आफ्ताब थे और वो ये कहते थे कि जो कुछ मैंने या मेरे पुरखों ने कमाया है ये लड़का एक दिन सब कुछ खर्च कर डालेगा। इसलिए नहीं कि वो जो है खर्चीला था, बल्कि वो इतना किसी भी चीज़ को जब वो बेचेगा तो उसकी कीमत ही वसूल नहीं कर पाएगा, शर्मा जाएगा, उसकी कीमत ही वो नहीं ले पाएगा। इसलिए वो जो जो भी हमने कमाया है, ये लड़का एक दिन उसको सब कुछ बर्बाद कर देगा अपने शर्मीलेपन की वजह से, क्योंकि वो किसी चीज़ की कीमत ही नहीं लगा पाएगा। He had crossed the Rann on four occasions earlier. अब नजब जो है, नजब जो है वो चार बार कच्छ के मैदान को, कच्छ के रन को जो है पार कर चुका था, पहले भी चार बार पार कर चुका था। Though he had turned twenty only a month ago, हालाँकि केवल एक महीने पहले ही वो बीस साल का हुआ था, ठीक है, और रन के मैदान को उसने चार बार पार कर चुका था वो। But each time he had either accompanied his father or the wily old smuggler Zaman. लेकिन जितनी बार वो आता था या तो अपने फादर के साथ में गया था या उस चालाक से जो स्मगलर, जो तस्कर जिसे बोलता है तस्करी करने वाला, ठीक है, बूढ़ा जो स्मगलर था जमन, उसके साथ में उसने रन के मैदान को पार करा था। लेकिन वो चार बार पार कर चुका था। ये पहली बार ऐसा था जब वो अकेला जा रहा था। The veteran of hundred illegal trips into Sindh. अब ये जो स्मगलर था जमन, ठीक है, ये कई बार जो है गैर कानूनी ढंग से जो है सिंध को पार कर चुका था और उसे गैर कानूनी ढंग से जो है यहाँ रन के मैदान को पार करने का उसे एक्सपीरियंस था जमन को, ठीक है, ये स्मगलर था। तो उसके साथ में ही अपने फादर के साथ में ही इसने हमेशा पार करा था। Each time they had taken tendu leaf worth about 500 and sold it across the border for 1200. ये जितनी बार ये लोग जाते थे हमेशा तेंदू के पत्ते, तेंदू के पत्ते होते हैं मतलब बीड़ी के पत्ते जिनसे बीड़ी वगैरह बनती है, ठीक है। जितनी बार ये जाते थे तो तेंदू के पत्ते अपने साथ लेकर जाते थे पाँच सौ रुपये के, और बॉर्डर पार कर कर उन्हें बारह सौ रुपये में, ये इनका बिजनेस था, मतलब पाँच सौ रुपये के पत्ते लेके जाते थे और उन्हें बॉर्डर पार करके और बारह सौ में बेचते थे। But the between the payoff to officials and the intermediaries who arranged the sale of beedi leaf to the man who took the camel out to graze and to friend or relative who harbored them, there was a precious little left. लेकिन हमेशा क्या होता था, भाई पाँच सौ के बारह सौ बेचते थे, लेकिन जो आदमी इनको रखता था या जो इनकी ये सेल वगैरह अरेंज करवाता था या कैमल वगैरह को चराता था, इन सारे पैसे बेचने के बाद में, इन सब खर्चे निकालने के बाद में बहुत कम बचता था। It was just enough to buy some used to terylene garments and then it was time to make the long trek back across the desert. ठीक है, और हमेशा ये इतने ही पैसे बचते थे कि ये क्या करते थे कि जो भी रिश्वत वगैरह के अंदर भी वो जो उन्हें पैसे देने पड़ते थे और जो भी कुछ बचता था उसमें क्या करते थे, टेरेलिन के कपड़े खरीदते थे, ठीक है, और वापस से अपनी रेगिस्तान की यात्रा को जो है शुरू कर देते थे। तो इतने ही पैसे इनके पास बचते थे कि कुछ कपड़े वगैरह खरीद लेते थे और वापस जर्नी कर कर आ जाते थे।
It was during one of the three trips that they had stayed with Kale Shah, the clove seller. अब ऐसी ही कुछ यात्राओं के दौरान वो एक बार जो क्लव क्लव का मतलब होता है लौंग, ठीक है, लौंग बेचने वाले काले शाह के घर पर रुके थे, ठीक है। ऐसे ही एक बार जर्नी के अंदर बॉर्डर पार कर कर वो काले शाह के घर पर रुके थे। He is a distant relative of your mother, his father had told Najab. Najab के पिता ने नजब को बताया था कि ये तुम्हारी माँ का दूर का रिश्तेदार है। Kale Shah was a tall and well fleshed and his thick jowled face had a purple tinge about it as if somewhat somewhere along the way it had got stuck with discolored patch. अब बेटा हम काले शाह जो कि फातिमा के फादर थे उनके बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है, कि काले शाह जो है वो एक जो है काले शाह एक लंबा सा आदमी था, ठीक है, उसकी मतलब कि फ्लैश्ड मतलब फ्लैश्ड मैन मतलब अच्छी चर्बी वाला आदमी था, उसकी जोवल्ड फेस मतलब उसका चेहरा भारी भरकम फूले गालों वाला आदमी था, और उसके चेहरे पर जो है पर्पल टिंच, पर्पल टिंच का मतलब बैंगनी रंगत थी, कुछ ऐसे जैसे कहीं कहीं से बिल्कुल दाग धब्बे रंगहीन पड़ रखा हो, ठीक है, ऐसा था वो Kale Shah. He always wore a तहमूद of black and white checks, हमेशा वो एक जो है तहमूद पहनता था, ठीक है, मतलब कि एक लुंगी जिसे बोलते हैं, तहमूद का मतलब होता है लुंगी, एक लुंगी पहनता था जो कि वाइट और ब्लैक कलर की चेक्स की होती थी, ठीक है। Within a day Najab discovered that the fellow was absolute rogue who drove such a such a cursed bargain that for the first time in his hearing father started mouthing obscenities. अब बताया गया है काले शाह के बारे में कि काले शाह जो है वो एक दिन में ही नजब को पता लग गया था कि काले शाह एक बहुत ही चालाक आदमी था जो कि बहुत ही सौदेबाजी करने में काफ़ी ज़िद्दी था, और पहली बार में ही उसकी बातें सुनकर नजब के पिता ने इसको गालियाँ देना, ऑब्सेनिटीज का मतलब होता है बुरा भला कहना, गालियाँ देना शुरू कर दिया था, ठीक है। अब आगे हम पढ़ेंगे किस तरीके से वो काले शाह के घर तक पहुँचता है। ओके बेटा।